जय श्री कृष्णा बच्चों, अभी इस video में हम दो में जीरो पॉइंट चार का भाग कैसे दें यह सीखेंगे। किसका भाग दे रहे हैं, किस में दे रहे हैं। देखिए, भाग देने के लिए हमें इस पॉइंट को हटाना पड़ेगा। तो इस पॉइंट को कैसे हटाते हैं यहाँ पे सीखते हैं। यह जो फ्रैक्शन है इसको हम क्या करते हैं बच्चों, ऊपर नीचे दस से गुणा कर देते हैं। हमेशा ध्यान रखिए, जब भी यहाँ पॉइंट होता है नीचे, जिस संख्या का हम भाग दे रहे हैं पहले उस पॉइंट को हटाना पड़ेगा। ऊपर नीचे दस से गुणा कर दिया तो यहाँ ऊपर कितना बन गया, दो गुणा दस कितना बन गया बीस, नीचे चार गुणा दस कितना चालीस। अब देखिए पॉइंट के बाद कितना है, एक अंक है, तो यहाँ एक अंक के पहले पॉइंट आ जाएगा। ठीक है, पॉइंट के बाद जीरो है तो उसका कोई महत्व नहीं है। तो ये आपका फ्रैक्शन कैसे कन्वर्ट हो गया, बीस बट्टे चार में कन्वर्ट हो गया। यानी ऐसे समझिए सिंपल शब्दों में, अभी देखिए पूरा डिवाइड करके बताऊंगा मैं आपको। ऐसे समझिए यहाँ से पॉइंट हटेगा, पॉइंट के बाद कितना अंक है, एक अंक है, तो यहाँ एक जीरो आ जाएगा। सोचिए यदि यहाँ भी पॉइंट होता तो फिर उसके साथ उस हिसाब से ट्रीटमेंट होता कि यहाँ पॉइंट होता तो ये कितना बन जाता बीस। फिर यदि पॉइंट के बाद एक अंक होता तो यहाँ पर एक अंक के पहले पॉइंट लग जाता। ठीक है, जैसा आपका कैलकुलेशन होगा उस हिसाब से आपको है जो अपना कैलकुलेशन करना, उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। यानी इसका मतलब क्या है, बीस में चार का भाग देना। तो देखिए बिल्कुल सिंपल है, हम चार का पहाड़ा कितनी बार लें कि हमें बीस से बड़ा ना मिले। एक चौक चौक, दो चौक आठ, तीन चौक बारह, चार चौक सोलह, पाँच चौक बीस। फिर हमने इसको घटाया, कितना आ गया जीरो। ये आपका क्या बन गया भागफल। इस फ्रैक्शन का मान कितना आ गया आपका फाइव आ गया। अब देखिए मैं आपको कैलकुलेटर में करके दिखाता हूँ। ये रहा दो भाग पॉइंट चार, कितना आता है देखिए आपका पाँच आ रहा है, फाइव आ रहा है ना, ठीक है।